हेलो, नमस्कार, आदाब, मैं राजेंद्र। स्टूडेंट्स, जो पहले हमारा लेक्चर था उसमें हमने मिर्ज़ा गालिब की गज़ल पढ़ी थी, गज़ल नंबर दो। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं, आज हम शाद अज़ीम आबादी शायर का नाम है, जिन थर्ड नंबर शायर हैं हमारे सिलेबस में ये, उनकी गज़ल नंबर वन करेंगे, उसका फर्स्ट शेर, ठीक है। तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ, खिलौने दे के बहलाया गया हूँ। तो ये कहता है कि मैं तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ, खिलौने दे के मुझे बहलाया गया है। जिसमें क्या कहा है, ये रही तशरीह की, इसको हम करेंगे अंडरलाइन इस तरीके से, फिर से लिखेंगे आगे। शाद, ये कि शाद अज़ीम आबादी की गज़ल है तो शाद के नाम से ये फेमस है, मशहूर है। तो शाद फरमाते हैं कि मैं यहाँ ख्वाहिशात में उलझ कर रह गया हूँ, कि इतनी सारी ख्वाहिशें हैं यहाँ पे इस दुनिया के मैं, कि मैं उसमें उलझ रह रह गया हूँ, उलझ कर रह गया हूँ। जिस तरह बच्चे को खिलौने दे के उसका दिल बहलाने की कोशिश की जाती है, इसी तरह इंसान का दिल बहलाया जाता है। तो कहता है कि जिस तरह एक बच्चे को खिलौना दिया जाता है और उसका दिल बहलाया जाता है, जब बहलाने की कोशिश की जाती है, उसी तरीके से इस दुनिया में क्या है, इंसान का दिल भी बहलाया जाता है, क्योंकि यहाँ सारी ख्वाहिशात पूरी नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि इंसान की जितनी भी ख्वाहिशें हैं वो इंसान की कभी पूरी नहीं हो सकती, ठीक है। इसमें ये कहना था इनका। सेकंड शेर क्या है, हूँ इस कोचा के हर जरा से आगा, उधर से मुद्दों आया गया हूँ। कहता है कि हूँ इस कोचा के हर जरा से आगा, कोचा होता है गली, ठीक है, उधर से मुद्दतों आया गया हूँ, मुद्दतों होता है काफ़ी अरसों, काफ़ी साल से। तो शायर फरमाते हैं, इसको हम अंडरलाइन करेंगे इस तरीके से। शायर फरमाते हैं कि महबूब के गली गली से और जरे जरे से वाकिफ़ हूँ। कहता है आगा होता है वाकिफ़ होना। कहता है शाद साहब फरमाते हैं कि मैं महबूब जो है उसकी गली से और उसके ज़रा ज़रा से, कोने कोने से मैं क्या हूँ, वाकिफ़ हूँ, क्योंकि उस गली से लंबे अरसे से गुज़र रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैं उस गली से जो है काफ़ी अरसों से, काफ़ी सालों से गुज़र रहा हूँ। थर्ड आपका क्या था, थर्ड शेर आपका है, दिल मुज़तरब से पूछ ए रौनके बज़म, दिल मुज़तरब से पूछ ए रौनके बज़म, मैं खुद आया नहीं लाया गया हूँ। तो फरमाते हैं शाद साहब फरमाते हैं कि ये दुनिया की महफ़िल मेरे दिल से पूछ, के दुनिया की महफ़िल जो है, रौनक बज़म हो गया जो दुनिया में जो महफ़िल है, बज़म में रौनक जिनकी महफ़िल में जो रौनक है। कहता है, फरमाते हैं कि मेरे दिल से पूछ कि मैं इस दुनिया में अपने कहता है कि मेरे दिल से पूछ कि मैं इस दुनिया में खुद खुद अपनी मर्ज़ी से नहीं आया, बल्कि मुझे जहाँ लाया गया है। कहता है कि मैं अपनी मर्ज़ी से, अपनी ख्वाहिश से, जो जो महफिल बैठी है यहाँ पे, मैं अपनी मर्ज़ी से, अपनी ख्वाहिश से यहाँ पे नहीं आया हूँ। मुझे जहाँ पर क्या किया गया है, मुझे जहाँ पर लाया गया है, क्योंकि मुझे दुनिया में रहने का कोई शौक़ नहीं है। कहता है कि मुझे दुनिया में रहने का कोई कोई शौक़ नहीं है, इस ऐसी महफिल में बैठने का मुझे कोई शौक़ नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे क्या ज़बरदस्ती यहाँ पे लाया गया है। फोर्थ शेर आपका था, ना था मैं मुतक़द अज़ाज़ में का, बड़ी मुश्किल से मनवाया गया हूँ। तो कहता है ना था मैं मुतक़द आज़ाज़ में का, बड़ी मुश्किल से मनाया गया हूँ। आज़ाज़ में हो गया शराब खाना। तशरीह इसकी ये है, शाह साहब फरमाते हैं कि मैं शराब के मज़े और करिश्मे पर एतक़ाद नहीं रखता। ठीक है, मैं इनकी शराब का जो नशा है या उसका जो करिश्मा है, मैं उस पर एतक़ाद नहीं रखता, मैं इस चीज़ को नहीं मानता हूँ। लेकिन मुझे शराब नोशी के लिए बहुत मुश्किल से मनाया गया, बड़ी मुश्किल से मनवाया गया। कहता कि मैं इस चीज़ को नहीं मानता हूँ, मैं ये सही चीज़ नहीं समझता हूँ, लेकिन जो है मुझे भी महफिल में बैठाकर इस चीज़ के लिए मनाया गया है और मुझे ज़बरदस्ती मनाया गया है, लेकिन मुझे शराब नोशी के लिए बहुत मुश्किल से मनाया गया है। ठीक है, फोर्थ शेर आपका है, कजा मैं और कजा ए शाद दुनिया, कहाँ से किस जगह लाया गया हूँ। अब देखो ना, शाद इसने यहाँ पे इस्तेमाल किया ना, तखल्लुस इस्तेमाल किया। लास्ट शेर है गज़ल का, तशरीह इसकी ये रही। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है इन्होंने कि शाद अपने आप से मुखातब होकर कहते हैं। मुखातब मतलब जब अपने आप से हम कोई चीज़ कहते हैं, ठीक है, अपने आप को लेकर चलते हैं, जब हम अपने आप से मुखातब होकर कहते हैं कि मुझे दुनिया रास नहीं आती, कि मुझे ये दुनिया समझ ही नहीं आई, कहाँ मैं और कहाँ ये दुनिया, कि मैं कहाँ पे हूँ और ये दुनिया कहाँ पे है। इस दुनिया में आने से पहले आराम था। कहता जब मैं इस दुनिया में नहीं आया था, इस महफिल में नहीं आया था, तो मुझे मेरी ज़िंदगी जो थी बड़े आराम से गुजर रही थी, लेकिन उसे दुनिया जैसे ख़राब जगह पर आना पड़ा। कहता है लेकिन जो ख़राब दुनिया थी, यहाँ पे जैसे नशे वाली महफिलें जहाँ पे बैठी हुई हैं, मुझे इस दुनिया में आना पड़ा, इस ख़राब जगह पर आना पड़ा, ये मेरे लिए सही जगह नहीं है। तो शाह साहब कहते हैं कि ये बिल्कुल गलत चीज़ है, ये मेरे लिए बिल्कुल सही जगह नहीं है कि मुझे यहाँ पे ज़बरदस्ती जो हर चीज़ मेरे से मनाई जा रही है, मुझे महफिल में बैठाया गया ज़बरदस्ती, मुझे यहाँ पे इस महफिल में ज़बरदस्ती लाया गया, मैं अपनी मर्ज़ी से नहीं आया हूँ। कहते ये सही जगह मेरे लिए नहीं है। तो स्टूडेंट्स, ये थी शाद अज़ीमाबादी की गज़ल नंबर वन, और हमारे सिलेबस में भी एक ही गज़ल है इनकी। आपके पास उर्दू की बुक होगी, आपने उससे देख के पहले तो नंबर, पहले नंबर आप क्या करेंगे, आप पहले नंबर ये उर्दू में जो दो मिसरों का शेर है इसको आपने लिखना है अलग पेन से, उसके बाद इसकी तशरीह लिखेंगे। ये तशरीह आपने पूरे इस तरीके से उतारनी है और ध्यान से वीडियो को देखें तब भी जाके आपको समझ आएगा स्टूडेंट्स, ऐसे आपको समझ नहीं आने वाला क्योंकि ये गज़लें हैं, आपको आसानी से समझ नहीं आएंगी। तो इसलिए अगर आपको कोई किसी किस्म का डाउट या कहीं परेशानी आती है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। Thank you students.